वेलकम करता हूं भारत पंचाल और केमिस्ट्री गुर्जी अगे आप सबका एक बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट वीडियो में तो आज की वीडियो में हम लोग हाइडो कारवन चैटर को 30 मिनट्स में ने प्ताने वाले हैं यह एक रैपिड रिवीजन सीरीज है जिसमें और अबने बहुत सारे चैटर की रैपिड रिवीजन की है चाहिए आपका सम बेसिक कंसेफ्ट है स्ट्रक्चरों पैटमार क्लासिविकेशन और बी और इस चैटर के बड़िया वाले नोट्स प्रवाइड कर दिया है और हां अगर को बच्चा यह रैपिड रिवीजन है कर सब्सक्राइब और बोलेंगे और इसे आलकीन बोलेंगे और अगर कार्वन के बीच में तो उसे आप लोग अलकाइंस बोल देने वाले हो उसके बाद कि बात करो तो क्लोज चेन कहीं तरीके से क्लासिफिकेशन हो सबता है होमोसाइकलिक हेट्रोसाइकलिक अरोमेटिक नोन अरोमेटिक एंट्री अरोमेटिक बट हम सिंपल बात चलते हैं जो हमारी रिलीज करते हैं ठीके और यहाँ पर हम लोग अरोमेटिक किसे कहेंगे जो फोलो करते हैं हकल रूल को किसको फोलो करेंगे हकल रूल को फोलो करने वाले हैं अब हकल रूल के आगे देखेंगे सिंपल सी बात यहाँ पर याद रखिए बेंजीन ठीके ना बेंजीन आगे आज वो वो तो इते हैं लिखो तो कार्वन दो होंगे फिदेट्स इसके डबल से घृम का दबल चार से दो जादा चैनए अगर कारवन तीनले ही का ड banc ने लिए है फिदेश कर्थ डबल से दो जादा तो यह कौन सा बना हुआ है यह हमारे पास बना हुआ है सिगमा बॉंड आगे मूब करते हैं नेक्स बात करते हैं आई समयरिजम की बात करें तो इधर आपको दो तरह आई समर देखने को मिलेगा चेन एन पोजिशन आप सबको पते चेन इसमर की से गते जिसमें डिफेन हो जैसे कार्बन की चेन है ठीक है इसमें पांच कार्बन है अब यह कार्बन की चेन है इसमें भी पांच कार्बन है बट यहां पर में चेन में चार कार्बन है यहां पर में चेन में पांच कार्बन है और अगर चेन डिफरेंट होती है कार्बन की तो उसे चेन आइसमर बोलते हैं नेकर आता है पोजिशन आइसमर पोजिशन आइसमर तो आएगा जैसे कार्बन की चेन है ठीक है मिथाइल गूरूप यहां प यही bone angle आपको देखने को मिलेगा next move करते है methods of preparation किसी भी alkyne को बनाया कैसे जा सकता है सबसे आसान तरीका होता है from alkenes अलकी जहाँ पर carbon carbon के बीच में double bond होता है तो जब आप उसमें hydrogen जोड़ोगे तो यह double bond टूटेगा और double bond single में बदल जाएगा और bond कम होते हैं तो उदर hydrogen हो जाता है similarly आप triple bonded के लिए भी जा सकते हो जैसे कि मारे पास alkyne है तो इसमें 2H2 जोड़ो ट्रिपल bond को दो दो बेटा सिंगल में और bond खत्म में तो वहाँ पर क्या लग जाएंगे आपके hydrogen और यहाँ पर reducing agent का यूज करोगे reducing agent क्या है आपके पास nickel platinum palladium इसके लावा next है हमारे पास woods reaction वोड्स reaction में आप लोग क्या करते हो यह बहुत बढ़िया reaction है सिद्धा double carbon को कर देती है यह जैसे कि आपने इधर लेलिया RX इधर लेलिया 2N इधर लेलिया RX इंदा प्रेंस ब्राइटर होती है यह ना तो क्या हो जाएगा मैटल लव्स नोन मैटल तो यह 2N एक्स बाहर निकल जाएगा और यह आर आर आपस में जुड़ जाएंगे मैं आपको यह हमारे पास बन जाएगा C2H6 आप कारबन दो भी रेशकते हो C2H5 Cl इधर हमारे पास है 2NA Cl CS3 CS3 नहीं एक ही जैसा लेना है अगर आप चेंज करोगे तो दिक्कत हो जाएगी तो यह बन जाएगा 2NA Cl और यह क्या बन जाएगा C2H5 C2H5 C4H3 कुछ गलती की है जी हाँ यह तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखें कर्बोक्सिलिक एसिड किसे करते हैं और COOH को यह अगर मैं यहाँ पर सोल्ट ऑफ एसिड की बात करूँ जैसे मैं आपको बोले है यहाँ तो यहाँ पर इस एच की जग़ा पर लग जाएगा र सी डबलो ने मैंने आपको बोल तो जाएगा आर, COOAG ठीक है मैंने आपको बोल दे पेटैसिन सोल्ट of acid तो पेटैसिन सोल्ट में क्या हो जाएगा भाई र COOK तो जो आपकी डी कार्बोक्सिलेशन एक्षिन है उसमें आप क्या लोगे शोडिम सोल्ट फेसी लोगे और उसको ट्रीट कर दोगा सोडा कि साथ सोड़ लाइम से मेरा मतलब क्या है सोड़ां ना मतलब है कास्टिक सॉड़ा इंड क्या क्लेम अच्छा इस लेक्च्ठर के नोट्स आपको मिल जाएंगे निजो भारत-पंचाल साथ के जुड़ गए फिर दुबारा से आपको एक्जांपल लेलो जैसे कि आप लोगों ने लिया यहां पर में लिख देता हूं क्या बन जाएगा सीटू इसके बाद को इलेक्ट्रोलीटिक में क्या होता है कि आप सोल्टो फैसिट लोगे पाने डालोगे और एलेक्ट्रोलीसिस करवा दोगे तो यह सारा पॉर्शन यहां से बांडी कल जाएगा और यहां पर च्रिफ हमारे पास और बचेंगे यह सीड़ करना चाहो तो एक्जांपल कर सकते हो जैसे कि आपने लिया सीस्ट्री सीडवल और टू टाइम से इसकी रेक्शन आप लोगों नकला दी विद वोटर और यहां से आप इलेक्ट्रोलीसिस करवा रहे हो इसमें से आप करण्ट पास करवा रहे हो तो यह सारे का सारा पानी पॉलर होता है तो पानी पॉलर होता है तो अगर कोई पानी में गुलना चाता है तो अलकेंस नहीं गुलते हैं ठीक है ना यह पट्रोल डीजल से हमें मिलते हैं और पट्रोल जैसे होते हैं पट्रोल आपको बदा पानी में नहीं गुलता ओईल पानी में नहीं गुलता देदार इन सॉल्यूबल इन वोटर बट सॉल्यूबल इन नोन पॉलर सॉल्यूबल से मेरा मतलब है बेंजीन कार्ब और इंवर्सरी प्रोपोर्शन होता है to the branching मतलब अगर कही पर molecular mass माण बढ़ेगा तो उसका boiling point बढ़ जाएगा सर कैसे के रहे विए बात जैसे की कोई आप तो उच्छे दो carbon है किस जगह पर तीन carbon है किस जगह पर चार carbon है किस जगह पर पांच carbon तर किसका boiling सबसे जाद होगा इस केस में सबसे कम होगा इससे यह वाला फंडा रहता है आगे मड़े यह chemical प्रोपरटीज चैमिकल प्रोपपरटीज में आप कर देते हो हैलोजी नेशन दिए जैसे कार्वन है इधर में कराये तो कि जैसी कि यह कार्मन है इसे लगए हैं अब कि इसकी हालोजेन करें करो आप लोग इसकी रेक्शन कराओंगे के साथ इंदा प्रेंस ओफ सनलाइट इस एक्षन को बोलाता है फ्री रैडिकल सब्स्टिट्यूशन तो यहाँ पर जो सियल है वो जाएगा इस एच की देगा यह बन जाएगा फिर आप लोग इसकी रैक्षन करा दो इस इल टू इन दफ्रेंस अप सनलाइट तो दूबारा घ्याएगा तो यह दूबारा गया चील मैं बताता हूं कि क्या है कि किया है कि अगर तो करन्के करते रहेंगे तो यहाँ पर लगते चले जाएंगे हाइडोजन बहार निकलते डएंगे ऐसे तो प्रोड़क्ट में क्या मिलेगा आपको प्रोड़क्ट में आपको CO2 and water मिलने वाला है जैसे कि दमपलो C3 अलकेन की बात करो अगर carbon 3 है तो hydrogen कितने हो जाएंगे hydrogen पेट जाएंगे 8 आप इसके oxidation कर रहे हो combustion कर रहे हो तो क्या होगा carbon है carbon से क्या बनेगा CO2 and hydrogen hydrogen से क्या बनेगा वोटर कितने CO2 बनेगे 3 times carbon है 3 times of CO2 and 8 hydrogen है 4 times of H2 oxygen तो carbon और hydrogen तो balance oxygen को भी balance कर लो दो oxygen है और दो नहीं तीन दोनी 6 और 4 10 तो यह पाईगो पीस्तर आप अच्छा यह तो complete combustion होती है complete combustion से carbon dioxide and water बनता है अगर आप इसकी catalytic oxidation करते हो ठीक है आप इसको treat करते हो with catalyst तो देखे एक hydrocarbon लिया निए आपने इसको copper के साथ लिया है तो मिथेनोल बनेगा बेटा जियाद रिखिए कि molybdenum oxide के साथ क्या बनेगा मिथेनल और अगर आपने मैगनेज salt of acid लिया है तो आपके पास बनेगा carboxyric acid आगे बढ़े जाज यह आइसोमराइजेशन आइसोमराइजेशन क्या होता है same molecular formula different structure ठीके अगर अगर आपने आपने च्छे कार्बन का एक हाइड्रोकार्बन ले लिया चे से ज्यादा भी ले सकते हो है ना लिया और condition ली है यहां पर आपने समझेरो इसके बाद आता है हमारे पास spiralis spiralis means breakdown करना किसी सब्स्टांस की breaking करवा देलो जैसे कि C6H14 है अगर आप इसको breakdown करोगे तो smaller parts के अंदर break हो दाएगा जैसे कि आपर 4 2 3 2 1 हा इसमें आप देखोगे कि hydrogen carbon balance कर लेना अलकीन और अलकीन आपको देखने को मिलने वाले हैं जैसे कि लाश में देखो C3H6 है double hydrogen ने तो यह अलकीन है C2H4 है यह अलकीन है और यह CH4 है डबल से दो जादा है तो अलकीन है next आपको conformational isomer देखने को मिलते हैं around carbon carbon single bond are called conformational isomers ठीक है एक होती है ellipse form एक होती है staggered form ठीक है और यह साहोर्स projection है साहोर्स में देखिए क्या होगा जैसे कि यह bond है यहाँ पर आपने hydrogen लगा रखे हैं अगर आप इसके बिल्कुल back side में hydrogen लगाते हो तो यह होती है ellipse ठीक है और अगर ऐसे है hydrogen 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 और अगर आप इसको ऐसे कर दो बिल्कुल उल्टा कर दो तो यह जाती है इसकी staggered form नोटिस कर पा रहे हो सामने वाले के respect में पिछे वाले को देखो दो आपको इस तरह देखने को मुझेगा नेक्स्ट हमारे पास एक new man projection आते हैं new man में आप इस तरह से circle लगाते हो इसका front carbon इसके back side में इधर हाइडोजन लगा रखे हैं और यह सरकल है यह है हाइडोजन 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 इसके back side में हाइडोजन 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 बिल्कुल उल्टा कर दो इधर हाइडोजन इधर इसकी staggered form होती है यहां पर हमारा Alken complete होता है तो पहले मैं आपसे कुछ example पूछ लेता हूं के comment section बता देना hydrogen पूरे कर लेना कि इनका नाम क्या है कि ठीक है यह है कि comment section में इनके नाम बता देना अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अलकी देखें किसे कहते हैं जिसमें carbon-carbon के बीच में आपको कौन सा बॉन देखने को मिलेगा carbon-carbon के बीच में आपको double देखने को मिलने वाला है इनका general form में क्या होता है cn-h12 इनका दूसरा नाम होता है अगर मैं इनके structures की बात करता हूं तो structure किस तरह से होता है जैसे का आप अलकीन ले लो अच्छा मैं पहले यहां पर एक इथेन का structure बना की दिखाना चाहूंगा इथेन होता है 整 दूपासि इसको ऐसें है a aa a a a a a h i a a a a a a अगर मैं आपसे पुछों यहां पर सक्केर में इस carbon की hightиться kay a g बlles captain kya a is can Desktop sp3 ए तो 123 खfredson और अगर आप ville बनाना चाहूंख लाकि इस तरह से बना सकता है अगर आप नोट करों आप किस को इस तरह से बना सकते हो। इस कार्ण के है SP3 तो इसकी भी इस तरह से बनाके दिखा सकते ओं। ति रहेख अब इनको जोड़े जो है यह है इन कार बंस की यह जो कारवन है यहांपर है इसके पास सिगमा सिगमा उन्दी अधर हैंड अगर आप सी टोर्फ प्रक्ष बनाना था तो इसकी हाईब्रेजेशन क्या होगी बैटा जी अगर आप सी कार्बन की हाईब्रेजेशन होगी SP2, यह होगी न, तो कर दो भाई, यह carbon है, SP2 hybridization क्या होती है, trigonal planer होगी न, जमेटरी, बलत बना दिया, इस तरह से, कुछ इस तरह से, इसकी भी कुछ इस तरह से, SP2 में trigonal planer, तो सबसे पहले तो overlapping करा दो, यह, इन carbons की overlapping कराई, head to head overlapping, और head to head जब इन carbons की overlapping होई है, यहाँ पर, तो यह कौन से bond है, sigma, और यहाँ पर side में क्या लगे होंगे, यहाँ पर side में आप लोगों को लगे मिलेंगे, hydrogens, है न, यहाँ पर भी, यह भी sigma bond है, यह भी sigma, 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 अब आजाओ, आपके पास क्या बच्चे है, देखिए, sp2 है, यहाँ पर, इसके पास ही p-corbital vacant है, इसके पास ही p-corbital vacant है, तो यहाँ पर क्या होगी, आपके पास, sideways overlapping होगी, ठीक है, head to head नहीं, sideways, और sideways overlapping जब होती है, तो pi bond देखने को मिलता है, इस तरह से, मैं आपको इथाइन का structure बना के बताता हूँ, इथाइन का form होता है, c2, h2, समझेगा, यहाँ पर carbon, carbon के वीज में triple bond होता है, c, इधर h, इधर h, अगर triple bond है, तो hybridization क्या होगी, sp, sp, और अगर hybridization sp है, तो geometry क्या होगी, बेटा, यहाँ पर geometry आप लोगों को देखने को मिलने वाली है, linear, इस तरह से, ओके, यहाँ पर, इसकी भी आप linear geometry बना दो, इस carbon में, फिर इनको जोड़ो, carbon को जोड़ो, ठीक है से, वो चांदार, इनके पास एक एक hydrogen जोड़ा होगा है, वो भी head to head overlapping करेंगी, अब P का तो एक और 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 इस carbon के पास भी P क 2 orbital जो है, वो vacant है, उनमें कौन सी overlapping देखने को मिलेगी, यहाँ पर, sideways, कौन सी overlapping देखने मिलेगी, sideways और sideways overlapping है, तो यहाँ पर, देखिए, यह sigma bone, यह sigma bone, यह pi, यह sideways, pi, इस तरह से structure बनाने आ सकते हैं, आपको आने चाहिए, इसके बाद isomerism, तो यहाँ पर आ जिसमें chain different होगी, जैसे यहाँ पर ध्यान दो, यहाँ पर ध्यान दो, हाना, फॉर्मना तो सेम ही है, बट chain different होगी, इधर straight chain, इधर branch chain है, पोजिशन में आपके double bond के position different हो जाएगी, जैसे इसका नाम है, but one in, इसका नाम हो जाएगा, but two in, ring chain कब exist करते हैं, जब आपका open chain structure और close chain structure भी हो, जैसे कि यह तीन carbon का open chain structure और यहाँ पर इसका close chain, इसका geometrical, geometrical में आपको cis trans देखने को मिलेगा, अगर same group, same side में है, तो cis, और same group आपके opposite side में है, तो trans, geometrical isomer के लिए, cis trans isomer के लिए 3 condition होती है, carbon, carbon के बीच में double bond होना चाहिए, carbon के पास जो दो group होगे, वो different होन है, उनके पास कम से कम एक group, same होना चाहिए, यह conditions होती है, यह conditions होती है, इसका preparation की बात करते है, तो preparation सबसे पहले, आप कहां से करोगे, इसकी, alkynes की hydrogenation करता है, आप hydrogenation किसकी presence में कर रहे हो, अगर आप इसकी hydrogenation कर रहे हो, palladium के साथ, palladized charcoal बोलते हैं इसको, या फिर sodium liquid ammonia के आप से clear है, DE means removal, hydration का मतलु होता है, वोटल, तो आपके पास एक alcohol है, जब आप इसको concentrated espresso 4 के साथ treat करोगे, यह alpha होता है, जिस carbon के पास अलग सा group जूड़ा होता है, उससे next वाला कलाता है, बीटा, तो क्योंकि बीटा position से hydrogen गया है, तो इस topic का दूसरा नम, बीटा elimination भी होता है क्या होता है, बीटा elimination, तो यहां से HROH बहार निकल जाएगा, और यहां पर CH2, CH2, उनके बीज में कुन साब ना देगा, double bond, similarly dehydration की तरह एक reaction होती है, dehydrogenation, ठीक है, hydrogen और hydrogen लगा हुए, आपने alcoholic QOH लिया, किसने जाना ही जाना है, इसने जाना ही जाना है, यह alpha है, इससे next CH, BR, CS3, अच्छा, dehydration के लिए आपके पास H-Tracy 4 होना चीए, और dehydrogenation के लिए आपके पास compulsory है, क्या होना चीए, alcoholic QOH, जिस carbon पे अलग सा group लगावा होता है, alpha, उससे next, beta, उससे next, gamma, similarly है, बीटा, तो क्या होगा बाई, यहां पर, अब दो बीटा है, तो यह इसके साथ भी ज जो, आप इस BR को, भेज़ दो किसके साथ, आप इस BR को भेज़ दो, इसके साथ, भेज दिया, CH3, CH2, CH, double bond, CH2, तो यह भी आपके पास अलकीन बना है, यह भी अलकीन बना है, तो प्रोड़क्ट बनते हैं, तो वहापर major minor वाले concept लग जाता है, यहाँ पर double bonded कार्टों के पा ने क्या पताया था, more substituted alkyne, more substituted alkyne, will be the major product, जो ज्यादा substituted alkyne है, will be major, यह ज्यादा substituted है, इसके तरफ देखो, दो तरफ alkyl group है, इसके तरफ देखो, सिर्फ एक तरफ alkyl group है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास, dehalogenation, नहीं, हाँ, dehalogenation, आप एक vicinal dihalide, जि पहले आपने इसकी reaction, इसमें dihydrogen joda, double bond single में टूटेगा, hydrogen hydrogen लग जाएगा, और जो आपका alkyne है, वो आपका convert हो जाएगा, alkyne में, फिर आपने halogen joda, BR2, इस alkyne में, जब जोड़ोगा double bond single में टूटेगा, दो BR2 है, एक यहाँ लग जाएगा, एक यहाँ लग जाएगा, और यह जो reddish brown color होता है, इसका reddish brown color उड़ान बर जाता है, इसके बाद है addition of hydrogen halide, यह बहुत important है, और इससे लिटल लग लग दोनों ही classes में concept बन जाता है, तो इसको थोड़ा सा detail में देख लेते हैं, क्या होता है concept भाई यहाँ पर, देखिए, यह आपके पास double bond है, यह HBR है HBR double bond जब जोड़ोगे, इसको दो लिए रहाँ, और इसको यहाँ से उड़ा दे रहाँ, दोनों रूर को सुझा रहाँ, जैसे CS3, CH double bond, CH2 आपने इसमें HBR जोड़ा, तो क्या होगा, देखिए, अगर आप इसको ऐसे जोड़ते हैं, जैसे कि मान के दोलों मेरे पास यह है, CH2, double bond CH2, आप इसमें HBR जोडने वाले हो, तो क्या होगा, double bond टुटेगा, सिंगल में, एक जगा पर जाएगा, CH3, एक जगा पर आपने बेज दिया H, और एक जगा पर आपने बेज दिया, H, और एक जगा पर आपने बेज दिया, BBR कोई दिक्कत नहीं है, यह सिमिट्रिक कहानी में ट्विष्ट का बाता है, जब आपके पास अन्समेट्रिकल अलकीन हो, तो कौन कहां जाए, यहां पर लगता है, default rule है, मार्कोनिकोफ, मार्कोनिकोफ रूल क्या बोलता है, नत्थु, लाल, हलवाई, negative portion of the additive will goes to that carbon having lower number of hydrogen, कि जग आपका negative portion है, वो lower hydrogen के पास जाएग और एंटिमार्कोनिकोफ रूल क्या बोलता है, नत्थु, हरा, हलवाई, negative कहां जाएगा, higher के पास, जैसे कि H positive है, bear negative है, तो negative जाएगा higher के पास, और यह इधर, देखिए, यह लग गया, यह CH3, यह CH2, और यह CH2, बिया, इस तरह से कहानी गटित हो जाती है, आगे बढ़त है, ओजोनलीस, ओजोनलीस बहुत सिंपल है, डबल बोन को तोड़ दो, बाजो में उक्सिजन को जोड़ दो, यह आपके पास एकलकीन है, इसमें आप ओजोन जोड़ोगे, विध जैनन H2O, तो यह डबल बोन टूर जाएगा, इधर उक्सिजन जोड़ जाएगा, इधर उ CS3, C, double bond O, CS3, इस तरह से हो जाएगा, इसके बाद पोलिमराइजेशन, पोलिमराइजेशन क्या होता है, मोनमर समत्ते हो, मोनमर बोलाता है, सिंगल उनिट, और पोलिमर होता है बहुत सारी उनिट, इसको एंट टाम्स करो, एंग सामने लगएगा, डबल बोन टूर और यह क्या बन जाएगा, CS3, CH, OH और इदर CS3, क्या तुम भी टेंशन ले जो, यहाँ पर हमारा अलकीन जो होता है, इसके बाद हमारे पास आता है, अलकाइंस, किसे कहते हैं, जिसमें कार्वन कार्वन के बीच में, कौन सा बन देखने को मिलता है, ट्रिपल, बट पहले मै हैं, और यहोंका जन्रेल फोर्म में क्याता है, CL, H2N, माइनस 2, ठीक है न, और स्ट्रक्चर तो हम अलड़ी करी चुके हैं, यहाँ को कौन से ISMR शो कर सकता है, चेन ISMR, पोजिशन, फंक्शनल, एंड मैटमर्स, अगर SAD करेक्टर की बात करें तो याद रखें, जो SP हाइब है, उसके SADD strength जाद होती है, SP2 से, SP3 से, यह order होता है, जितना जाधा S-correcter होता हम, उतना जाधा S-correct होता है, तो सब जाधा S-correct, आप देखने को मिलता है, सबसे कम एकष्ट में यह को इन नाम करते हैं घर बात करते हैं और की इसको की इसको प्रिपेर की कंचे विए जासे तो सबसे पहले हम लोग इसको प्रिपेर करते हैं क्या होगा कि जो कार्बन है यहां से दो हाइडोजन को निकालते हैं है तो यह दो कार्बन दो हाइडोजन के साथ कुछ इस तरह है और यह क्या जो इसको यह हमारे पास क्या बन चुका है CH2 और यह दॉट बिएच ट्रीट गरोगे एन एच तो यहां से यहां बात करते हैं इसकी केमिकल प्रोपर्टीज की केमिकल प्रोपर्टीज यह इंप्वोटरन में वोट होगा कि double bond migrate कर जाएगा towards more electron active और hydrogen इसकाद आएगा इधर तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपके बास aldehyde बन गया आप किसी और पर भी लगा सकते हो सेम जैसे कि आपके पास एक और alkyne है जैसे कि यह है बहुत शांदार हाना जैसे कि आपके पास यह है cs3 c triple bond ch आपने इसमें water का addition किया in the prince of क्या लेना है आप लोगोंने h2 so 4 and hgs so 4 mark onic of rule के coding addition होगी h positive oh negative क्या होता है mark onic of negative will goes to lower तो oh इधर दाएगा और h इधर दाएगा यह क्या बन चुका होगा cs3 c oh और यहाँ पर double bond cs2 इसके बाद आप लोग क्या देखोगे कि यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा totomerization totomerization में क्या होगा कि जो pi bond है migrate कर जाएगा towards more electronective और hydrogen इधर यह हो जाएगा cs3 c double bond क्या दिक्कता रही है आगे बढ़ते हैं next है मारे पास addition of hydrogen आपने किया भी है पहले कि एक अलकाइन में hydrogen जोड़ोगे अलकेन बन सकता है फिर hydrogen जोड़ोगे तो आपके पास इसकी chemical properties है ज्यादा नहीं है next हमारे पास aromatic hydrocarbons आते हैं aromatic hydrocarbons किसे कहते हैं those hydrocarbons which contain benzene ring ठीक है इसके अलाव भी हो सकते हैं बढ़ हम जनरली benzene ring वाले को ही prefer करते हैं और मैंने starting बोला था जो हक्कल रूर को follow करें हक्कल रूर क्या होता है जिसकी जिसके पास planar structure हो sp2 hybridization हो cyclic structure हो 4n plus 2 pi electron हो 4n plus 2 का मतलब क्या है n की जगा कुछ ही पूट करो तो n की जगा मानों 0 पूट कर दिया तो 2 pi electrons आगे 2 के बाद 6 pi electrons आगे 6 के बाद 10 pi electrons आगे 10 के बाद 14 pi electrons आगे इस तरह से होजाता है जैसे की हम लोग बात करते हैं कि हमारे पास एक benzene है क्या ये हमारे पास aromatic hydrocarbon है क्या ये हक्कल रूर को follow कर रहा है तो इसका अंसर है yes, यह हग को फोलो कर रहा है, कैसे पहली कंडिशन होती है कि हमारा compound जो है cyclic होना चाहिए, तो यह cyclic तो है, है ना, band structure है, दूसरी कंडिशन होती है कि planar geometry होनी चाहिए, या फिर आप इसे कह सकते हो, कि SP2 hybridization होनी चाहिए, अगर आप हर एक carbon को देखो, जैसे करमशन को देखोचन दबल बोहना रहा है, इस carbon को देखोचन दबल बोहन मिना रहा है, इस carbon को दॉर्छन दबल बोहन हर एक carbon डब भरहन हीं ही तो बना रखे है तो炉 ट्री constants को और आप शी बोलिशन होथ है वोने चाहिए, तो पाइ बोहन देखो, कितने है, एक, दो, तीन 3 pi bond यानि कितने pi electron 6 pi electron और यह हमारी condition को satisfy कर रहा है तो यह हमारे पास क्या है आप इसे बोल सकते हो कि कि यह कारिमेटिक hydrocarbon से है next है अब benzeane को बना कैसे सकते हो जैसे तो आपके आदोगाद सबसे starting में बनाया था हम लोगों ने carbon लिये थे 6 हाइडोजन लिया थे 14 है ना और वहां पर उसको गरम कर दिया था हमने जैसे MO2 O3 यह और भी बहुत सारी चिज़े हो सकती है बहुत जादा टेंपरेचर लिया था और 10 to 20 atmospheric pressure लिया था तो यह हमारे पास बेंजेन में करूरट हो गया था इसके लावा ज़स्ट अभी तो एथाइन लिया था रड होट आयरेन टूब में 843 कल्विन पर याद होगा न अभी किया था था यार इथाइन वाला कुछ ऐसे था कार्बन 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 यह है एच G H H H G H H TRIPLE BUND ठीक है अब क्या हो जाएगा यहां से एक बोंड को आगे भेज़ दो तो क्या होगा CH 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 यहां पर डबल सिंगल डबल सिंगल डबल सिंगल डबल सिंगल इस तरह से रेड होट आइरन ट्यूब में 883 Kelvin temperature लेना है इसके लावा हमारे पास sodium salt of aromatic acid है इसे sodium benzoir बोलते हैं इसकी रेक्शन अगर आप अनुवेच के साथ प्राओगे तो क्या अपजर्ब करते हो कि यह portion बाहर निकल जाएगा इससे soda lime process बोलते हैं अनुटू CO3 बाहर बेंजीन बेंजीन ओवेच है इसे phenol बोलते हैं फिनोल को जो हम जिंक के साथ ट्रीट करते हैं जिंक इसके oxygen को लेके बाहर चला जाता है और यहां पर हमारे पास नॉर्मली बेंजीन बज़ता है बेंजीन की जो सबसे फेमस रेक्शन होते हैं वह उती ह इसके लैक्टरफिलिक सब्स्टिट्यूशन ठीक है जैसे की आप लोगों ने क्या किया आप लोगों ने इसको ट्रीट किया विधट नुट्री तो यहांसे क्या आएगा यहांसे बेटा जी आद आएगा ट PF किया दा divisions की आधाए गा FNN22 तो पूजिटिव वह बैंजिन पर टैक करेगा बैंजिन पर जुडएगा आनो टू नाइट्रो वैंजिन जैसे अपने दिए यह ए सिल्ट फारती इस रिक्षण को क्लोरिनेशन करते हैं यहां से सीयल पॉजिटिव आईगा और वैंजिन के पर लगज आएगा आर्ज पोज्टीव तो यह बन गाया और फिर उसके बाद आप लोगों ने ऑर और ची-ो पोज्टीव तो यह बन के बनेंगे पार सब्लाइब पोज्टीव जूड़ेगा टिके हैं इस तरह से हो जाएगा कैमिकल प्रोपर्टिज में यह ही इसकी बहुत famous reactions होती हैं, अभी बात कर लेते हैं, activating and deactivating groups की, activating group किसे कहते हैं, जो benzene की activity को बढ़ा देते हैं, और deactivating group किसे कहते हैं, जो benzene की activity को घटा देते हैं, ठीक है, अब जैसे कि न, आप इसको notice करो, यह है, आप सबने पढ़ा होगा, positive resonance और negative resonance, बहुत अच्छे से करा र recommend करता हूँ, जरूर देखनी चाहिए, ठीक है बटा, तो देखिए, यहाँ पर, अगर आप notice करिए, बेंजन के ओपर जो group लगा, अगर उसके पास loan pair है न, तो positive resonance शो करेगा, और positive resonance की वज़े से, अगर कोई भी group यहाँ पर attack करेगा, तो वो ortho end, paraposition पर attack करेगा, ठीक है, औ और अगर मान के चलिए, यहाँ पर कोई group लगा हुआ है, बेंजन गुरूप पर, जैसे कि COOH, गुरूप जो लगा हुआ है, गुरूप का पहले एक्टिम है, अगर उसके पास पाई बोन है न, तो negative resonance शो करेगा, वो एक deactivating group की तरह act करेगा, ठीक है, वो बेंजन से electron खीच नेकी क्षमता रखते हैं, और जब वो यहाँ पर positive resonance होगी, यहाँ पर negative, और यह क्या होँगे, यह meta directing होँगे, आप notice करोगे कि यह meta directing है, इस तरह से कहानी चलती है, बात के लिए रोती है कि नहीं, बस यह है हमारे पास, कि कौन meta directing होते है, अगर आप देख लिए न, कि यार उसके पास loan pair है क्या, loan pair है, तो positive resonance है, अरोगरोस के पास pi bond है, तो negative resonance है, वो meta directing होगा, ठीक है, तो यह था जी हमारा simple सा hydrocarbon, आई हो, पच्छे से आप लोगों को, clear हो गया होगा, हाँ, कुछ question मैंने आप से पुच्छे है, और उमीद रखता हूँ, कि आप उनका number and lecture comment section ने ब